हेलो बच्चों, मैं लखन सैनी, Rajasthan सरकार और वेदांता के सीएसआर इनिशिएटिव ई कक्षा में आप सबका स्वागत करता हूं, जिसके टेक्निकल पार्टनर हैं मिशन ज्ञान। बच्चों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा 10 की गणित की पाठ्य पुस्तक का अध्याय तेरह, पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन। आज भाग दो में हम सीखेंगे विभिन्न ठोसों के संयोजन से बने ठोसों के पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना। उसके लिए बच्चों हम हल करेंगे हमारी पाठ्य पुस्तक की उदाहरण संख्या एक से चार तक। आपको अपनी नोटबुक और पेन तैयार रखना है, हर एक उदाहरण के हल को ध्यान से समझना है, नोट करना है बच्चों, और बाद में एक बार फिर से बिना देखे हल भी करना है। देखिए, सबसे पहले उदाहरण संख्या एक। उदाहरण संख्या एक, रशीद को जन्मदिन के उपहार के रूप में एक लट्टू मिला जिस पर रंग नहीं किया गया था, जिस पर रंग नहीं किया गया था, वह इस पर अपने मोमिया रंगों कैरियॉन्स से रंग करना चाहता है। यह लट्टू एक शंकु के शंकु के आकार का है जिसके ऊपर एक अर्धगोला अध्यारोपित है। देखिए आकृति संख्या 13.6 में, हमारी पाठ्य पुस्तक की आकृति संख्या 13.6 में आपको दिखाया गया है एक लट्टू जो एक शंकु के आकार का है जिस पर एक अर्ध गोला क्या है, अध्यारोपित है। ये लट्टू रशीद को मिला है जन्मदिन के उपहार के रूप में। रशीद चाहता है इस लट्टू पर रंग करना अपने मोमिया रंगों से। और फिर हमें बताया गया है बच्चों, लट्टू लट्टू की पूरी ऊंचाई पाँच सेंटीमीटर है। ये लट्टू की पूरी ऊंचाई कितनी है? पाँच सेंटीमीटर है। लट्टू का व्यास व्यास जो है तीन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर है। ये व्यास, लट्टू का व्यास तीन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर है। हमसे पूछा गया है उसके द्वारा यानी रशीद के द्वारा रंग किया जाने वाला क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। रशीद ने कितने क्षेत्र में कितने क्षेत्र में अपने मोमिया रंगों से रंग किया है, ये हमें ज्ञात करना है। पाई बराबर बाईस बटे सात लेने को हमसे कहा गया है। अब देखिए, रशीद को यह लट्टू मिला है तो उसको रंग कहाँ करना है? इसकी सरफेस पे करना है, बाहर की ओर ही हम रंग करते हैं। तो रशीद रंग कहाँ कहाँ करेगा? इस लट्टू के इस अर्ध गोलाकार भाग पर, अर्ध गोलाकार भाग पर रंग करेगा और शंकुआकार भाग के, शंकुआकार भाग के वक्र पृष्ठ पर रंग करेगा। तो देखो, यहाँ रंग करना है उसको, यहाँ रंग करना है और एक इस सरफेस पे रंग करना है। तो उसे रंग कहाँ कहाँ करना है? अर्ध गोले के वक्र पृष्ठ पर और शंकुआकार भाग के वक्र पृष्ठ पर। इन दो पृष्ठों पर उसको क्या करना है? रंग करना है। हमें इन दोनों पृष्ठों का कुल क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो कैसे ज्ञात करेंगे? हम हल में बना लेंगे आकृति और लिखेंगे और लिखेंगे बच्चों, रशीद रशीद द्वारा द्वारा रंग रंग किया रंग किया जाने वाला, रशीद द्वारा रंग किया जाने वाला क्षेत्रफल वो होगा लट्टू के लट्टू के लट्टू के अर्ध गोलाकार अर्ध गोलाकार भाग का भाग का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल प्लस प्लस लट्टू के लट्टू के शंक्वाकार शंक्वाकार भाग का भाग का वक्र वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। जब हम जब हम इस लट्टू के अर्ध गोलाकार भाग के वक्र पृष्ठ के क्षेत्रफल में शंक्वाकार भाग का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल जोड़ देंगे तो इस लट्टू का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल हमें मिल जाएगा, जहां पर जहां पर रशीद को रंग करना है। तो देखो यहाँ यहाँ अर्ध अर्ध गोलाकार भाग का व्यास, अर्ध गोलाकार भाग का व्यास आपको दिया गया है तीन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर। यहाँ से इस अर्ध गोलाकार भाग की, अर्ध गोलाकार भाग की त्रिज्या आप ज्ञात कर लीजिए। अर्ध गोलाकार भाग की त्रिज्या वो हो जाएगी इस व्यास की आधी, तीन पॉइंट पाँच बटे दो अर्थात पैंतीस बटे बीस या कह लीजिए सात बटे चार सेंटीमीटर। देखो ये जो लट्टू का व्यास है ना, यही तो है अर्ध गोलाकार भाग का व्यास। इसका आधा करेंगे तो अर्ध गोलाकार भाग की त्रिज्या आ जाएगी कितनी, सात बटे चार सेंटीमीटर। और हमें पता है अर्ध गोले की जो त्रिज्या होती है वही उसकी ऊंचाई भी होती है। तो अर्ध गोले की त्रिज्या है सात बटे चार, यही इसकी क्या है ऊंचाई। और इस लट्टू की कुल ऊंचाई है पाँच सेंटीमीटर। देखो क्योंकि लट्टू की कुल ऊंचाई, लट्टू की कुल ऊंचाई जो है पाँच सेंटीमीटर है तथा अर्ध गोलाकार भाग की ऊंचाई, अर्ध गोलाकार भाग की ऊंचाई, यहाँ पर अर्ध गोलाकार भाग की ऊंचाई, अर्ध गोलाकार भाग की ऊंचाई उसकी त्रिज्या के बराबर होती है, ये है सात बटे चार सेंटीमीटर। अतः अतः बच्चों हम निकाल सकते हैं शंक्वाकार भाग की ऊंचाई, शंक्वाकार भाग की ऊंचाई। देखो देखो बच्चों चित्र में, चित्र में देखो, ये पूरी ऊंचाई पाँच सेंटीमीटर है, ये ऊपर वाला ये अर्ध गोलाकार भाग की ऊंचाई सात बटे चार सेंटीमीटर है। तो ये शंक्वाकार भाग की ऊंचाई ज्ञात करने के लिए आप इसको, इस ऊंचाई को पाँच में से घटा देंगे, पाँच में से घटा देंगे तो पाँच माइनस सात बटे चार यानी कि तेरह बटे चार सेंटीमीटर आ जाएगी शंक्वाकार भाग की ऊंचाई। अब ध्यान दीजिएगा, मुझे ज्ञात करना है गोलाकार भाग की वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल टू पाई आर स्क्वायर होता है, त्रिज्या हमारे पास है, आसानी से ज्ञात कर लेंगे। शंक्वाकार भाग की वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल पाई आर एल होता है, तो हमें चाहिए इसकी तिर्यक ऊंचाई, हमें चाहिए इस शंक्वाकार भाग की तिर्यक ऊंचाई। तो देखिए अब हमारे पास इस शंक्वाकार भाग की ऊंचाई है, शंक्वाकार भाग की त्रिज्या भी है क्योंकि वो गोलाकार भाग की त्रिज्या के बराबर ही है। हम आसानी से आसानी से इस शंक्वाकार भाग की तिर्यक ऊंचाई ज्ञात कर लेंगे, क्योंकि क्योंकि बच्चों हमें पता है शंकु के लिए शंकु के लिए तिर्यक ऊंचाई का स्क्वायर बराबर होता है R square plus H square, त्रिज्या का स्क्वायर प्लस ऊंचाई का स्क्वायर। इसलिए शंक्वाकार शंक्वाकार भाग की भाग की तिर्यक ऊंचाई तिर्यक ऊंचाई यहाँ से हमारे पास हो जाएगी under root R square plus H square. देखिए आर स्क्वायर का मतलब हो गया शंक्वाकार भाग की त्रिज्या, वो है सात बटे चार का स्क्वायर प्लस ऊंचाई वो है तेरह बटे चार, तो इसका स्क्वायर। ये हमारे पास आ जाएगा अंडर रूट उनचास बटे सोलह प्लस एक सौ उनहत्तर बटे सोलह। जोड़ लीजिए बच्चों, उनचास और एक सौ उनहत्तर को जोड़ेंगे तो देखिए ये आपके पास आने वाला है नौ और नौ अट्ठारह, हासिल एक, छः और चार दस और एक अट्ठा, दस और एक ग्यारह, हासिल एक, हासिल एक, एक और एक दो, दो सौ अट्ठारह बटे सोलह। कितने आने वाला है? दो सौ अट्ठारह बटे सोलह। अब देखिए फिर दो सौ अट्ठारह का वर्गमूल निकालिए, दो सौ अट्ठारह का वर्गमूल निकालेंगे तो ये आ जाएगा लगभग चौदह पॉइंट सात और सोलह का वर्गमूल आएगा चार। चौदह पॉइंट सात में चार का भाग लगा दीजिए तो चार तिया बारह, चार तिया बारह, दो बच गया सत्ताईस हो जाएगा, चार छिका चौबीस, चौबीस तीन बच गया, चार सत्ते अट्ठाईस सेंटीमीटर, या आप कह सकते हैं तीन पॉइंट सात सेंटीमीटर लगभग, लगभग तीन पॉइंट सात सेंटीमीटर आ जाएगी। यहाँ से ये तिर्यक ऊंचाई एल, तो एल का मान लगभग तीन पॉइंट सात सेंटीमीटर आ गया है। नोट कर लीजिए इसे। इस प्रकार से आप इस शंक्वाकार भाग की तिर्यक ऊंचाई ज्ञात कर लेंगे। अब हमारे पास वो सब कुछ है जिससे हम इस लट्टू का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ से आगे हम लिखेंगे, अब, अब रशीद द्वारा, रशीद द्वारा लट्टू पर, लट्टू पर रंग, रंग किए, रंग किए जाने वाला, रंग किए जाने वाला क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा two pi r square plus pi r L. ये क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा टू पाई आर स्क्वायर अर्ध गोलाकार भाग की वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल प्लस पाई आर एल शंक्वाकार भाग की वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल। देखिए पाई आर उभयनिष्ठ आ जाएगा, अंदर बच जाएगा टू आर प्लस एल। यहाँ से मान रखिए पाई का मान बाईस बटे सात, आर का मान सात बटे चार, ब्रैकेट में टू are दो गुणा सात बटे चार प्लस एल, एल कितना है तीन पॉइंट सात सेंटीमीटर लगभग है, ठीक है। ये सात से ये सात कट गया, बाईस दो से काटोगे ग्यारह बार कटेगा, ये दो बार कट जाएगा, ये आपके पास आएगा ग्यारह बटे दो। ब्रैकेट में देखो ये दो बार, दो से सात को काटोगे तीन पॉइंट पाँच आ जाएगा प्लस तीन पॉइंट सात, और दोनों को जोड़िए बच्चों, तीन पॉइंट पाँच और तीन पॉइंट सात को जोड़ेंगे तो यह जाएगा ग्यारह बटे दो गुणा पाँच और सात बारह, हासिल हासिल एक, तीन और तीन छः और एक सात, सात पॉइंट दो आ जाएगा, जिसको आप इस दो से काटेंगे तो यह आ जाएगा तीन पॉइंट छः। तीन पॉइंट छः को ग्यारह से गुणा कीजिए, छत्तीस एकम छत्तीस, हासिल तीन, छत्तीस एकम छत्तीस और तीन उनचालीस, एक एक अंक छोड़ के दशमलव लगाएंगे तो उनचालीस दशमलव छः सेंटीमीटर स्क्वायर रशीद के द्वारा लट्टू पर रंग किए जाने वाला क्षेत्रफल आपको प्राप्त हो जाएगा। ध्यान से देखिए बच्चों, ध्यान से देखिए किस प्रकार से हल करेंगे। हमें पहले उस सरफेस के बारे में विचार करना है, उस सतह को देखना है जहां पर रंग किया जाना है। तो रशीद ने, रशीद को जो लट्टू मिला था उस पर कलर नहीं था, उसको पूरे लट्टू पर ही क्या करना है, रंग करना है। अब अगर हम इस लट्टू को देखें तो ये एक अर्ध गोले और एक शंकु के संयोजन से बना हुआ है। जब हम अर्ध गोले और शंकु का संयोजन करते हैं तो अर्ध गोले का वृत्ताकार भाग और शंकु का वृत्ताकार एक दूसरे को क्या कर लेते हैं, अध्यारोपित हो जाते हैं, ढक जाते हैं। लट्टू में जो सरफेस है, लट्टू में जो सतह है, जो पृष्ठ लट्टू में है वो कौन सी है, अर्ध गोले का वक्र पृष्ठ है। हमें अर्ध गोले का वक्र पृष्ठ दिखाई देगा बाहर से, और शंकु का भी वक्र पृष्ठ ही दिखाई देगा। जब हम इन दोनों वक्र पृष्ठों के क्षेत्रफल को जोड़ लेंगे तो लट्टू की संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल हमें मिल जाएगी, जहां पर जहां पर रशीद द्वारा रंग किया जाना है। तो हम रशीद द्वारा रंग किए जाने वाला क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, लट्टू के अर्धगोलाकार भाग की वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल प्लस लट्टू के शंकुआकार भाग का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। हमें पता है अर्ध गोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है दो पाई आर स्क्वायर, तो हमें अर्ध गोले की त्रिज्या चाहिए, कहाँ से लाएंगे? देखो लट्टू का जो व्यास है वही क्या होगा, अर्ध गोले का व्यास होगा, उसका आधा कर लेंगे तो अर्ध गोले की त्रिज्या आ जाएगी। अर्धगोलाकार भाग का वक्र पृष्ठ अब हम ज्ञात कर सकते हैं।
लेकिन शंकुआकार भाग का वक्र पृष्ठ अभी हम ज्ञात नहीं कर सकते, क्योंकि हमें पता है शंकुआकार भाग जो है इसमें उसका वक्र पृष्ठ होगा पाई आर एल। तो हमें शंकुआकार भाग की त्रिज्या चाहिए। त्रिज्या हमारे पास है, त्रिज्या हमारे पास है, लेकिन इसकी तिर्यक ऊंचाई नहीं है। तिर्यक ऊंचाई हम कैसे निकालते हैं? हमें पता है एल स्क्वायर बराबर होता है R square plus H square. तो इस संबंध की सहायता से एल, एच और आर में ये जो संबंध है, इस संबंध की सहायता से हम शंकुआकार भाग की तिर्यक ऊंचाई ज्ञात करेंगे। कितनी आएगी? 3.7 सेंटीमीटर आएगी लगभग। फिर हम बच्चों आसानी से लट्टू का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कर लेंगे। Two pi R square plus pi R L कितना आ जाएगा? ये क्षेत्रफल आपके पास आ जाएगा लगभग उनचालीस पॉइंट छः सेंटीमीटर स्क्वायर। आपने नोट कर लिया है बच्चों इसको। अब आपको बिना देखे एक बार फिर से हल करके देखना है और ये दिमाग लगाना है कि जब दो ठोसों को संयोजित करके एक नया ठोस बनाया बनाया जाता है, जैसे कि यहाँ लट्टू बनाया गया है, तो इस नए ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल हम कैसे ज्ञात करते हैं। आगे बात समझ में मेरी आपको? चलिए तो फिर आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं बच्चों, देखते हैं उदाहरण संख्या दो। उदाहरण संख्या दो, देखिए उदाहरण संख्या दो, आकृति तेरह पॉइंट सात में दर्शाया गया सजावट के लिए प्रयोग होने वाला ब्लॉक दो ठोसों से मिलकर बना है। इनमें से एक घन है और दूसरा और दूसरा अर्धगोला है। इस ब्लॉक का आधार पाँच सेंटीमीटर कोर या किनारे एज वाला एक घन है और उसके ऊपर लगे हुए अर्धगोले का व्यास 4.2 सेंटीमीटर है। देखिए उदाहरण संख्या दो में हमें दर्शाई गई है एक आकृति 13.7 और उस आकृति में दर्शाया गया है सजावट के लिए काम में आने वाला एक ब्लॉक, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं। ये ब्लॉक दो ठोसों से मिलकर बना हुआ है। कौन-कौन से दो ठोस हैं इसके अंदर? इसका आधार तो है घन के जैसा और इस घन के ऊपर रखा गया है एक अर्ध गोला। ये जो आधार में घन है बच्चों, इसकी भुजा हमें दी गई है पाँच सेंटीमीटर, जबकि ऊपर रखे अर्ध गोले का व्यास हमें दिया गया है 4.2 सेंटीमीटर। तो इस घन और अर्ध गोले से एक ब्लॉक बना है और उसके लिए हमसे पूछा जा रहा है इस ब्लॉक इस ब्लॉक का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। इस ब्लॉक का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना है ये हमें ज्ञात करना है। पाई का मान हमें बाईस बटे सात लेने को कहा जा रहा है। तो हमें थोड़ा विचार करना होगा कि इस इस ब्लॉक में पृष्ठ कहाँ कहाँ है। देखिए बच्चों, जब हमारे पास क्या है, एक है घन, ये इस प्रकार का एक हमारे पास क्या है, घन है, ये घन है, और एक हमारे पास क्या है, ये अर्ध गोला है, ये अर्ध गोला है। हमें इन दोनों को संयोजित करके एक ब्लॉक बनाना है, सजावट के काम में वो आएगा। तो देखिए, जब आप इस गोले, इस अर्ध गोले को, अर्ध गोले को इस घन के ऊपर रखेंगे कुछ इस प्रकार से, तो अब ये जो ठोस प्राप्त होगा इनमें पृष्ठ कहाँ कहाँ है। घन की पांचों पृष्ठ तो हैं, लेकिन ये जो ऊपर वाली पृष्ठ है वो ये इतनी ही पृष्ठ रह जाएगी, इतनी ही पृष्ठ रह जाएगी। उसमें से, उसमें से हमें ये वृत्ताकार भाग हटाना होगा, क्योंकि अब, अब इस ठोस में ये पृष्ठ नहीं है। जैसे ही आपने ये अर्ध गोला, अर्ध गोला इसके ऊपर रखा तो ये वृत्ताकार, ये वृत्ताकार सतह ढक गई है और उसकी जगह आपको ये वाली सतह मिलेगी। अर्ध गोले की, अर्ध गोले की वक्र पृष्ठ आपको मिलने वाली है। तो अगर हमें इस, इस ब्लॉक का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है तो देखिए हमें क्या करना होगा, इस घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना होगा, घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना होगा, उसमें से, उसमें से हमें हटाना होगा वृत्त का, वृत्त का क्षेत्रफल। अर्ध गोले के आधार में जो ये वृत्त है उसका क्षेत्रफल हमें हटाना होगा, क्योंकि ये सतह अब ढक गई है। और जोड़ना होगा, जोड़ना होगा अर्ध गोले की वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, अर्ध गोले की वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, क्योंकि देखो इस ब्लॉक में सतह कहाँ कहाँ है, पृष्ठ कहाँ कहाँ है। पृष्ठ है इस, इस घन की आधार में, इस घन की चारों दीवारों में, इस घन की चारों दीवारों में और ऊपरी सतह में भी पृष्ठ है, लेकिन इस वृत्त को छोड़ के और कहाँ पृष्ठ है, और इस अर्धगोले की वक्र पृष्ठ को भी हम इस ब्लॉक की पृष्ठ में ही गिनेंगे। तो इससे, इससे घन की संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल में से हम वृत्त का क्षेत्रफल घटा लेंगे और अर्धगोले की वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल जोड़ देंगे तो ब्लॉक का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल हमें मिल जाएगा। देखिए अपने हल को हम लिखेंगे कैसे। हल में हम बनाएंगे आकृति, आकृति बनाएंगे और लिखेंगे ब्लॉक का, ब्लॉक का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, संपूर्ण पृष्ठीय, पृष्ठीय क्षेत्रफल, ब्लॉक का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। देखिए आकृति में आपको दिख जाएगा, ब्लॉक का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा घन का घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल माइनस माइनस अर्ध अर्ध गोले अर्ध गोले के आधार यानी कि वृत्त का क्षेत्रफल, आधार वृत्त का क्षेत्रफल प्लस प्लस हमें करना होगा अर्ध अर्ध गोले का वक्र पृष्ठीय पृष्ठीय क्षेत्रफल। हमें जोड़ना होगा अर्ध गोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। यहाँ यहाँ घन की भुजा, घन की भुजा बराबर होगी पाँच सेंटीमीटर तथा अर्ध गोले का व्यास, अर्ध गोले का व्यास ये हमारे को दिया गया है चार पॉइंट दो सेंटीमीटर, अर्थात अर्ध गोले की त्रिज्या, अर्ध गोले की त्रिज्या वो होगी चार पॉइंट दो बटे दो, अर्थात दो पॉइंट एक सेंटीमीटर, अर्थात दो पॉइंट एक सेंटीमीटर। अतः बच्चों देखो, अतः ब्लॉक का ब्लॉक का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल वो हो जाएगा छः गुणा भुजा स्क्वायर, क्योंकि घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है छः गुणा भुजा स्क्वायर माइनस आधार के वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर और अर्ध अर्ध गोले का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल दो पाई आर स्क्वायर. यहाँ से ये हो जाएगा छः गुणा पाँच का स्क्वायर प्लस, देखो माइनस पाई आर स्क्वायर और प्लस का दो पाई आर स्क्वायर क्या होगा, प्लस का पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। ये हो जाएगा पाँच का स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस को छः से गुणा करेंगे, पच्चीस का एक सौ पचास कितना हो जाएगा, एक सौ पचास हो जाएगा। पाई का मान बाईस बटे सात, त्रिज्या है दो पॉइंट एक, त्रिज्या है दो पॉइंट एक, सात से काट लीजिए जीरो पॉइंट तीन बार कट जाएगा, यह आ जाएगा एक सौ पचास प्लस छः पॉइंट छः गुणा दो पॉइंट एक, छः पॉइंट छः गुणा दो पॉइंट एक, देखो जीरो पॉइंट तीन को बाईस से गुणा करोगे छः पॉइंट छः आ जाएगा। छः पॉइंट छः को आप गुणा कर लीजिए दो पॉइंट एक से, कितना आएगा, देखो छः कम छः, छः दूनी बारह, छः दो एक, जोड़ेंगे छः आठ तीन एक, तेरह दशमलव आठ छः आ जाएगा। ये एक सौ पचास प्लस तेरह दशमलव आठ छः दोनों को जोड़ेंगे तो यह जाएगा एक सौ तिरसठ, एक सौ तिरसठ पॉइंट आठ छः सेंटीमीटर स्क्वायर। और ये जो कैलकुलेशन आप करते हैं ये आपको रफ नोटबुक में करनी है बच्चों। तो आ जाएगा आपके पास ब्लॉक का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल एरिया, यहाँ से ये संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ए आपके पास आ जाएगा एक सौ तिरसठ पॉइंट आठ छः सेंटीमीटर स्क्वायर। किसी प्रकार की कोई तकलीफ आपको इस प्रश्न के हल में नहीं रहेगी। आपको इतना दिमाग लगाना है, जब कोई दो सरफेस, दो ठोसों की कोई सरफेस मिलती है, मिलकर वो सरफेस जब ढक जाती है तो उस सरफेस को हमें हटाना होगा प्राप्त ठोस के पृष्ठीय क्षेत्रफल में से। तो यहाँ पर क्योंकि अर्धगोले का वृत्ताकार भाग ने, अर्धगोले के वृत्ताकार भाग ने ढक लिया है घनाकार भाग में, घनाकार भाग की ऊपरी सतह को, तो ये जो ढका गया वृत्त है उसे तो हमें हटाना होगा, उसे तो हमें हटाना होगा। अर्धगोले के आधार का क्षेत्रफल हमें माइनस करना होगा। ठीक है, इस प्रकार से आप नोट करेंगे इसको और हल भी करेंगे बच्चों, बिना देखे भी आपको हल करना है एक बार फिर से। अगले उदाहरण पर विचार कीजिए। अब उदाहरण संख्या तीन पर देखिए, लकड़ी का एक खिलौना रॉकेट, खिलौना रॉकेट एक शंकु, एक शंकु के आकार का है जो एक बेलन पर अध्यारोपित है, जैसा कि आकृति 13.8 में दर्शाया गया है। आकृति संख्या 13.8 को देखिए, ये एक रॉकेट है, खिलौना रॉकेट, ये एक खिलौना रॉकेट है, इसकी बात हो रही है।
और देखिए हमें बताया जा रहा है संपूर्ण रॉकेट की ऊंचाई 26 सेंटीमीटर है। इस खिलौने की ये पूरी ऊंचाई 26 सेंटीमीटर है, जबकि शंक्वाकार भाग की ऊंचाई 6 सेंटीमीटर है। शंक्वाकार भाग की ऊंचाई कितनी है? 6 सेंटीमीटर। आप समझ सकते हैं बेलनाकार भाग की ऊंचाई हो जाएगी 20 सेंटीमीटर, क्योंकि कुल ऊंचाई कितनी है? 26 सेंटीमीटर, उसमें से ऊपर वाली ऊंचाई हटाओगे तो बेलनाकार भाग की ऊंचाई आ जाएगी 20 सेंटीमीटर, 20 सेंटीमीटर। शंक्वाकार भाग, शंक्वाकार, शंक्वाकार भाग के आधार का व्यास 5 सेंटीमीटर और बेलनाकार भाग के आधार का व्यास 3 सेंटीमीटर है। ये जो शंक्वाकार भाग है बच्चों, इसके आधार का व्यास आपको दिया गया है 5 सेंटीमीटर। देखिए आधार का व्यास दिया गया है 5 सेंटीमीटर और बेलनाकार भाग, बेलनाकार भाग के आधार का व्यास, यहाँ पर भी आधार का व्यास आपको दिया गया है 3 सेंटीमीटर। यदि शंक्वाकार भाग पर नारंगी रंग, शंक्वाकार भाग पर नारंगी रंग किया जाना है और बेलनाकार भाग पर, बेलनाकार भाग पर पीला रंग किया जाना है, तो प्रत्येक रंग द्वारा रॉकेट का, रॉकेट का रंगा, रंगे जाने वाला, रंगे जाने वाले भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। प्रत्येक रंग द्वारा कितना, कितना क्षेत्रफल रंगा जाएगा ये हमें ज्ञात करना है। पाई का मान 3.14 लेना है। जरा परिस्थिति को समझने का प्रयास करो। ये खिलौना रॉकेट है जो कि एक शंकु और एक बेलन के संयोजन से बना हुआ है। हमसे कहा गया है कि इसका ये जो शंकुआकार भाग है, अब शंकुआकार भाग इसमें कहाँ कहाँ है देखो, ये शंकु की वक्र पृष्ठ पे शंकुआकार भाग है क्या? शंकु की वक्र पृष्ठ को देखो, शंकुआकार भाग है और नीचे जब आप इनको संयोजित करेंगे तो नीचे एक वलय बनेगी, एक वलय बनेगी। इस वलय को भी हम शंकुआकार भाग ही कहेंगे क्योंकि ये शंकु का भाग है। और ये जो है बच्चों, ये बेलनाकार भाग है इसका, जिसको मैं लाल रंग से दिखाने वाला हूँ। ये जो है बेलनाकार भाग है। इस खिलौना रॉकेट का बेलनाकार भाग आपको दिख रहा है लाल रंग से, ये है बेलनाकार भाग। अब ध्यान दीजिएगा, हमसे कहा जा रहा है कि अगर हम इस शंकुआकार भाग पर क्या करें, नारंगी रंग करें, तो उस नारंगी रंग वाले क्षेत्र का क्षेत्रफल कितना होगा ये बताइए। और बेलनाकार भाग पर हम क्या करें, पीला रंग करें, पीला रंग करें तो इस पीले रंग का भाग कितना होगा, उस पीले रंग वाले भाग का क्षेत्रफल कितना होगा ये बताइए। तो देखिए, अगर मैं चाहता हूं कि नारंगी रंग कितने क्षेत्रफल पर किया गया, ये अगर मुझे ज्ञात करना है तो मुझे ज्ञात क्या करना होगा, मुझे ज्ञात करना होगा ये शंकु के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, क्योंकि यहाँ पर यहाँ पर नारंगी रंग करना है मुझे, ये वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात करना होगा, प्लस मुझे इस वलय का क्षेत्रफल भी ज्ञात करना होगा, क्योंकि वलय पर भी हमें नारंगी रंग ही करना है। और मुझे पीले रंग वाले क्षेत्रफल को ज्ञात करना है तो मुझे ज्ञात करना होगा ये बेलन की वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, बेलन की वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, और और बच्चों मुझे ज्ञात करना होगा बेलन की आधार का क्षेत्रफल, बेलन की आधार का क्षेत्रफल। तो सबसे पहले हम ज्ञात करेंगे नारंगी रंग कितने क्षेत्रफल पर किया गया। तो उसके लिए देखो, उसके लिए देखो बच्चों, हल में आप बना लो आकृति और लिखो, और लिखो खिलौना, खिलौना रॉकेट पर, रॉकेट पर नारंगी, नारंगी रंग, नारंगी रंग द्वारा रंगा जाने वाला, रंगा जाने वाला क्षेत्रफल, रंगा जाने वाला क्षेत्रफल ये बराबर होगा शंक्वाकार, शंक्वाकार भाग की वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, शंक्वाकार भाग की वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल प्लस, प्लस शंक्वाकार, शंक्वाकार भाग की, भाग की आधार पर, आधार पर बनी, बनी वलय का क्षेत्रफल, बनी वलय का क्षेत्रफल। तो इन दोनों क्षेत्रफलों को जब हम जोड़ लेंगे तो नारंगी रंग द्वारा रंगा जाने वाला क्षेत्रफल हमें मिल जाएगा। अब देखिए शंक्वाकार भाग की वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल कैसे ज्ञात करेंगे, पाई आर एल। तो आपको चाहिए आर और एल, शंक्वाकार भाग की त्रिज्या चाहिए और इसकी तिर्यक ऊंचाई चाहिए। यहां पर, यहां पर हमें दिया क्या क्या गया है उसे देखिए। यहां शंक्वा, शंक्वाकार भाग का, भाग के भाग के आधार का व्यास, आधार का व्यास हमें दिया गया है पाँच सेंटीमीटर। कितना दिया गया है? पाँच सेंटीमीटर। इसका मतलब शंक्वाकार शंक्वाकार भाग की त्रिज्या या शंक्वाकार भाग के आधार की त्रिज्या, आधार की त्रिज्या यहाँ से हमें मिल जाएगी पाँच बटे दो सेंटीमीटर या यूँ कहिए दो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर। कितनी? दो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर हमें मिल जाएगी शंक्वाकार भाग के आधार की त्रिज्या। तथा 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 बच्चों शंक्वाकार भाग की ऊंचाई, शंक्वाकार भाग की ऊंचाई ये हमें दी गई है, प्रश्न में ही हमें दी गई है। शंक्वाकार भाग की ऊंचाई है छः सेंटीमीटर। कितनी है? छः सेंटीमीटर है। देखिए अब आगे, क्योंकि शंकु के लिए, शंकु के लिए हमें पता है एल स्क्वायर बराबर होता है R square plus H square. अतः अतः शंक्वाकार शंक्वाकार भाग की भाग की तिर्यक ऊंचाई तिर्यक ऊंचाई, शंक्वाकार भाग की तिर्यक ऊंचाई एल बराबर हो जाएगी under root R square plus H square. यहाँ से एल एल आ जाएगा आपके पास अंडर रूट आर स्क्वायर यानी कि 2.5 का स्क्वायर प्लस एच स्क्वायर यानी कि 6 का स्क्वायर। देखिए शंक्वाकार भाग के आधार की त्रिज्या है 2.5 सेंटीमीटर, ऊंचाई है 6 सेंटीमीटर, तो तिर्यक ऊंचाई हो जाएगी 2.5 का होल स्क्वायर प्लस 6 का होल स्क्वायर, 6 का स्क्वायर का रूट। देखिए 2.5 का स्क्वायर कीजिए तो यह जाएगा 6.25 और इस 6 का स्क्वायर करेंगे कितना जाएगा 36। ये आपको मिलेगा अंडर रूट बयालीस पॉइंट दो पाँच। कितना मिलेगा? बयालीस पॉइंट दो पाँच, जिसका आप वर्गमूल निकालोगे तो कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा छः पॉइंट पाँच सेंटीमीटर।
हमें मिल गई है शंक्वाकार भाग की तिर्यक ऊंचाई। तो हम अब ज्ञात कर सकते हैं शंक्वाकार भाग की वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल पाई आर एल की सहायता से, लेकिन उसमें हमें जोड़ना है शंक्वाकार शंक्वाकार भाग की आधार पर बनी वलय का क्षेत्रफल। अब ये आधार पर जो वलय बनी है इसका क्षेत्रफल आप कैसे ज्ञात करोगे? हमें पता है वृत्ता दो दो संकेंद्रीय वृत्तों के मध्य बनी वलय का क्षेत्रफल होता है बाहर वाले वृत्त का क्षेत्रफल, बाहर वाले वृत्त का क्षेत्रफल माइनस अंदर वाले वृत्त का क्षेत्रफल। तो अंदर वाले वृत्त के लिए हमें चाहिए, अंदर वाले वृत्त के क्षेत्रफल के लिए चाहिए हमें अंदर वाले वृत्त की त्रिज्या। बाहर वाले वृत्त की त्रिज्या तो हमारे पास है, देखो 2.5 सेंटीमीटर है। अंदर वाले का व्यास हमें पता है तीन सेंटीमीटर, तो उसका आधा कर लेंगे तो अंदर वाले वृत्त की त्रिज्या आ जाएगी 1.5 सेंटीमीटर। लिखेंगे कैसे इस बात को, देखिए हम लिखेंगे क्योंकि क्योंकि बेलना बेलनाकार भाग का व्यास, भाग के आधार का व्यास, बेलनाकार भाग के आधार का व्यास हमारे पास है तीन सेंटीमीटर, इसलिए इसलिए बेलनाकार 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 भाग के आधार की त्रिज्या, बेलनाकार भाग के आधार की त्रिज्या हमारे पास हो जाएगी तीन बटे दो अर्थात एक पॉइंट पाँच सेंटीमीटर। कितनी हो जाएगी? एक पॉइंट पाँच सेंटीमीटर। अब हम ज्ञात कर सकते हैं नारंगी रंग किए जाने वाले भाग का क्षेत्रफल। तो देखिए यहाँ पर अब हम लिखेंगे अतः अतः खिलौना खिलौना रॉकेट रॉकेट पर नारंगी नारंगी रंग द्वारा रंगा जाने वाला रंगा जाने वाला नारंगी रंग द्वारा रंगा जाने वाला क्षेत्रफल वो हो जाएगा pi R L, pi R L शंक्वाकार भाग की वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल plus pi R square minus pi R square, आधार पर बनी वलय का क्षेत्रफल। यहाँ देखिए लिखेंगे जहां आर क्या है, शंक्वाकार भाग की त्रिज्या, शंक्वाकार भाग की त्रिज्या, भाग की त्रिज्या आर है, बड़ा आर जो है शंक्वाकार भाग की त्रिज्या है तथा छोटू आर है बेलनाकार भाग की त्रिज्या, बेलनाकार, बेलनाकार भाग की त्रिज्या, ये है बेलनाकार भाग की त्रिज्या। मान भर दीजिए सबका। देखिए पाई का मान तीन पॉइंट एक चार, आर आर शंक्वाकार भाग की त्रिज्या है दो पॉइंट पाँच, ये है दो पॉइंट पाँच गुणा एल, ये है छः पॉइंट पाँच प्लस पाई दोनों में से, पाई दोनों में से उभयनिष्ठ आ जाएगा तो बाईस बटे सात उभयनिष्ठ अंदर शंक्वाकार भाग की त्रिज्या का स्क्वायर दो पॉइंट पाँच का स्क्वायर माइनस बेलनाकार भाग की त्रिज्या का स्क्वायर एक पॉइंट पाँच का स्क्वायर। देखिए दो पॉइंट पाँच से तीन पॉइंट एक चार को गुणा कीजिए, पच्चीस चौक सौ हासिल दस, पच्चीस एकम पच्चीस और दस पैंतीस हासिल तीन, पच्चीस तिया पिचहत्तर और तीन अठहत्तर। ध्यान दीजिएगा पच्चीस का पाड़ा चार बार बोलेंगे सौ आएगा, हासिल दस, पच्चीस एकम पच्चीस और दस पैंतीस हासिल तीन, पच्चीस का पाड़ा तीन बार बोलेंगे, पच्चीस तिया पिचहत्तर और तीन अठहत्तर, एक दो तीन, तीन अंक छोड़ के दशमलव लगाएंगे तो सात पॉइंट आठ पाँच जीरो गुणा छः पॉइंट पाँच ये बचेगा प्लस बाईस बटे सात। क्या आपको A square minus B square देख गया? तो ए प्लस बी करोगे दो पॉइंट पाँच में एक पॉइंट पाँच जोड़ोगे तो ये आ जाएगा चार, और घटाओगे दो पॉइंट पाँच में से एक पॉइंट पाँच तो ये आ जाएगा एक, तो यह आ जाएगा चार गुणा एक। अब छः पॉइंट पाँच से गुणा कीजिए सात पॉइंट आठ पाँच को, रफ नोटबुक में सात पॉइंट आठ पाँच को गुणा कीजिए छः पॉइंट पाँच से, पाँच का पाड़ा बोलिए पच्चीस बार हासिल दो, पाँच आठ चालीस और दो हासिल बयालीस हासिल चार, पाँच सत्ते पैंतीस और चार उनचालीस, पाँच छः से गुणा कीजिए छः पंजे तीस हासिल तीन छाठ अड़तालीस और तीन इक्यावन हासिल पाँच, छः सत्ते छः सत्ते बयालीस और पाँच सैंतालीस, जोड़ लीजिए पाँच दो दस की जीरो हासिल एक ग्यारह हासिल एक, यह आ जाएगा तीन अंक छोड़ के दशमलव लगाइए इक्यावन दशमलव जीरो दो पाँच, कितना आ जाएगा इक्यावन दशमलव जीरो दो पाँच। इसमें हमें जोड़ना क्या है, देखो बाईस चौक अट्ठासी अट्ठासी बटे सात हमें जोड़ना है तो ये आ जाएगा इक्यावन दशमलव ज़ीरो दो पाँच प्लस सात का भाग लगाइए, सात एकम सात, एक बच जाएगा अट्ठारह हो जाएगा, सात दूनी चौदह, चार बच जाएगा चालीस बनेगा तो सात पंजे पैंतीस, पाँच बचेगा सात सात उनचास और फिर सात एकम सात। तो बारह पॉइंट पाँच सात एक लगभग आएगा, दोनों को जोड़िए, पाँच और एक छः हासिल, पाँच और छः, पाँच और एक छः हासिल कुछ भी नहीं, सात और दो नौ, पाँच और जीरो पाँच, दशमलव की जगह दशमलव, दो और एक तीन, एक और पाँच छः, तिरसठ पॉइंट पाँच नौ छः सेंटीमीटर स्क्वायर क्या आएगा? ये आएगा नारंगी रंग किए जाने वाला क्षेत्रफल। उस खिलौना रॉकेट का वह क्षेत्रफल जहां पर नारंगी रंग किया जाएगा कितना आएगा? तिरसठ पॉइंट पाँच नौ छः सेंटीमीटर स्क्वायर। किसी प्रकार की कोई दिक्कत आपको इसमें अब नहीं रही होगी बच्चों। नारंगी रंग द्वारा रंगा जाने वाला क्षेत्रफल हम इस प्रकार से ज्ञात करेंगे। और हमसे पूछा गया था कि, कि पीले रंग द्वारा रंगा जाने वाला क्षेत्रफल क्या होगा। प्रत्येक रंग द्वारा ज्ञात करना था, तो पीले रंग द्वारा हमने किसको रंगा था? इस बेलनाकार भाग की वक्र पृष्ठ और आधार को। तो अब हम वो भी ज्ञात करेंगे। देखिए इसको तो नोट कर लीजिए और फिर आगे देखिए। अब अब खिलौना खिलौना रॉकेट खिलौना रॉकेट पर पीले पीले रंग द्वारा रंगा रंगा जाने वाला, पीले रंग द्वारा रंगा जाने वाला क्षेत्रफल, पीले रंग द्वारा रंगा जाने वाला क्षेत्रफल होगा बेलनाकार भाग की बेलना बेलनाकार बेलनाकार भाग की वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, बेलनाकार भाग के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, बेलनाकार भाग के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल प्लस बेलनाकार भाग के आधार का क्षेत्रफल, बेलनाकार भाग के आधार का क्षेत्रफल, आधार का क्षेत्रफल। बेलनाकार भाग के ऊपर वाले वृत्त का क्षेत्रफल क्यों नहीं हमने जोड़ा? क्योंकि वो बच्चों ढक गया था शंकुआकार भाग के आधार से। क्योंकि जब हमने खिलौना रॉकेट बनाया तो जब हमने शंकुआकार भाग और बेलनाकार भाग को जोड़ा तो उसमें से एक ये वृत्ताकार भाग ढक जाएगा, ये वृत्ताकार भाग ढक जाएगा ये वाला। इसलिए इस बेलन के इस वृत्त का क्षेत्रफल हम नहीं जोड़ेंगे, यहाँ पर हम रंग कर ही नहीं सकते।
तो पीला रंग कहाँ कहाँ कर सकते हैं? वक्र पृष्ठ पर और आधार पर। इसीलिए मैंने इसीलिए मैंने इन्हीं दो भागों के क्षेत्रफल जोड़े हैं। अब वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल होता है टू पाई आर एच और आधार का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर. देखिए, पाई आर तो उभयनिष्ठ आ जाएगा, अंदर बच जाएगा टू एच प्लस आर. क्या बच जाएगा? Two H plus are. तो यहाँ से पाई का मान तीन पॉइंट एक चार, आर का मान है एक पॉइंट पाँच, दो गुणा एच। अच्छा, हमें चाहिए बेलन की ऊंचाई, वो हो जाएगी छब्बीस छब्बीस माइनस छः, छब्बीस माइनस छः क्यों? क्योंकि पूरे खिलौने की ऊंचाई है छब्बीस, पूरे खिलौने की ऊंचाई है छब्बीस, जिसमें से शंक्वाकार भाग की ऊंचाई है छः, तो बेलनाकार भाग की ऊंचाई हो जाएगी छब्बीस माइनस छः प्लस प्लस आर एक पॉइंट पाँच। यहाँ देखिए एक पॉइंट पाँच से गुणा कीजिए, पंद्रह चौक साठ, पंद्रह का पड़ा चार बार बोलेंगे साठ, हासिल छः, पंद्रह कम पंद्रह और छः, पंद्रह और छः इक्कीस, हासिल दो, पंद्रह तिया पैंतालीस और दो सैंतालीस, तीन अंक छोड़ के दशमलव लगाएंगे तो चार पॉइंट सात एक आएगा। गुणा देखिए बीस, बीस गुणा दो करेंगे चालीस आएगा, चालीस में एक पॉइंट पाँच जोड़ेंगे तो ये आ जाएगा इकतालीस पॉइंट पाँच। अब देखिए चार पॉइंट सात एक को गुणा कर लीजिए इकतालीस पॉइंट पाँच से, तो पाँच एकम पाँच, हासिल कुछ भी नहीं, पाँच सत्ते पैंतीस, हासिल तीन, पाँच चौक बीस और तीन तेईस। फिर गुणा कीजिए एक से तो यह जाएगा एक सात चार, फिर हम गुणा करेंगे चार से तो चार एकम चार, चार सत्ते अट्ठाईस, हासिल दो, चार चौक सोलह और दो अट्ठारह। अब जोड़ लीजिए पाँच छः दस और चार चौदह, हासिल एक, पंद्रह की पाँच, हासिल एक, और ये आ जाएगा, ये आ जाएगा देखो तीन अंक छोड़ के दशमलव लगाइए, एक सौ पचानवे पॉइंट चार छः पाँच, कितना आ जाएगा? एक सौ पचानवे पॉइंट चार छः पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर। ये काम आपका रफ नोटबुक का। तो पीले पीले रंग द्वारा रंगा जाने वाला क्षेत्रफल आ जाएगा एक सौ पचानवे पॉइंट चार छः पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर। नोट कीजिए बच्चों अच्छे तरीके से इसको। प्रश्न उदाहरण संख्या उदाहरण संख्या तीन में जो प्रश्न हमसे पूछा गया था, नारंगी रंग द्वारा रंगा जाने वाला क्षेत्रफल कितना है और पीले रंग द्वारा रंगे जाने वाला क्षेत्रफल कितना है, उसको हम इस प्रकार से ज्ञात करेंगे। पहले हम नारंगी रंग द्वारा रंगा जाने वाला क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे। कैसे?
शंकुआकार भाग की वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल प्लस आधार पर बनी वलय का क्षेत्रफल। शंकुआकार भाग की वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल होगा पाई आर एल। एल कैसे निकालेंगे? Under root R square plus H square से। वलय का क्षेत्रफल होता है बाहरी वृत्त का क्षेत्रफल माइनस आंतरिक वृत्त का क्षेत्रफल। बाहरी वृत्त के क्षेत्रफल में से आंतरिक वृत्त का क्षेत्रफल घटा लेंगे, उसके लिए हमें त्रिज्याएं चाहिए। व्यास से हम त्रिज्याएं आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। मान रखेंगे, मान रखेंगे बच्चों तो फिर आपको नारंगी रंग द्वारा रंगा जाने वाला क्षेत्रफल आएगा तिरसठ पॉइंट पाँच नौ छः सेंटीमीटर स्क्वायर। और पीले रंग द्वारा रंगे जाने वाला क्षेत्रफल हम कैसे ज्ञात करेंगे? बेलनाकार भाग की वक्र पृष्ठ के क्षेत्रफल में हम जोड़ देंगे बेलनाकार भाग की आधार का क्षेत्रफल। एक सौ पचानवे पॉइंट चार छः पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर आपके पास अभिष्ट क्षेत्रफल आ जाएगा। नोट की कर लीजिए बच्चों, इसे नोट कर लीजिए, ध्यान से नोट कर लीजिए, क्योंकि बाद में आपको एक बार फिर से बिना देखे हल करना है। अगर कहीं कोई तकलीफ आती है बच्चों तो आप वापस से एक बार वीडियो देखिए, कोशिश कीजिए समझने की और फिर वापस से हल करने का प्रयास कीजिएगा। लेकिन आपको हल करके देखना ही है, बिना देखे आपको आया या नहीं आया। जब तक नहीं आए तब तक आपको प्रयास करते रहना है, छोड़ना नहीं है, छोड़ना नहीं है बच्चों। अब देखिए अगला उदाहरण संख्या चार। मयंक, मयंक ने अपने बगीचे के लिए एक पक्षी स्नानागार बर्ड बाथ बनाया, जिसका जिसका आकार एक खोखले बेलन जैसा है, जिसके एक सिरे पर एक अर्ध गोलाकार बर्तन बना हुआ है। देखिए आकृति 13.9 में, हमारी पाठ्य पुस्तक की आकृति संख्या 13.9 को देखिए। ये मयंक के द्वारा बनाया गया बर्ड बाथ है, पक्षियों के नहाने के लिए बनाया गया बर्तन है। ये एक खोखले खोखले बेलन के जैसा है और इसमें क्या किया है उसने, ये खोखले बेलन में उसने ये एक अर्ध गोलाकार बर्तन फंसा दिया है, जिससे जिससे इस इस अर्ध गोलाकार बर्तन में आके पक्षी पानी पी सके, नहा सके। ठीक है। बेलना, बेलन की ऊंचाई, ये जो बेलनाकार भाग है इसमें बेलन की ऊंचाई 1.45 मीटर है। यहाँ ध्यान देने की ज़रूरत है बच्चों, क्यों क्यों ध्यान देने की ज़रूरत है? बेलन की ऊंचाई तो सीधी सी बात है, लेकिन ये दी गई है मीटर में, क्योंकि हम आदी हो गए हैं इस बात के कि सारी सारी दूरियां, सारी लंबाइयां हमें सेंटीमीटर में दी जाती है, जबकि किसी किसी प्रश्न में ही हमें मीटर में या किलोमीटर में दी जाती है। तो यहाँ पर ये मीटर में दी गई है, इसलिए ध्यान देंगे। और उसकी त्रिज्या, उसकी त्रिज्या 30 सेंटीमीटर में है, इसकी त्रिज्या तीन सेंट तीस सेंटीमीटर है। कितनी है? 30 सेंटीमीटर। तो देख लो त्रिज्या सेंटीमीटर में है और वो मीटर में, तो गणना करेंगे तो फिर मात्रक आपको एक समान बनाने पड़ेंगे। इसीलिए मैं कह रहा हूं वहां पर आप ध्यान दीजिएगा, मीटर है या सेंटीमीटर है।
इस पक्षी इस पक्षी स्नानागार स्नानागार का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। अच्छा, इस पक्षी स्नानागार का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना है। तो पहले हमें यह दिमाग लगाना पड़ेगा कि आखिर इस पक्षी स्नानागार में पृष्ठ कहाँ है। तो जहां जहां पृष्ठ है उन सभी पृष्ठों का क्षेत्रफल हम ज्ञात कर लेंगे, जोड़ देंगे तो पूरे स्नानागार का पृष्ठीय क्षेत्रफल आ जाएगा, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल आ जाएगा। तो जरा दिमाग लगाइए, क्या इसके इन किनारों पर ये मैं कहूँ ये बेलन बेलनाकार जो भाग है इसकी इस वक्र पृष्ठ पर इसकी एक वक्र पृष्ठ होगी। यहाँ पर आपको एक पृष्ठ दिख रही है बेलना बेलन की वक्र पृष्ठ, इसका क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना होगा। क्या मयंक ने आधार पे भी कुछ लगाया होगा क्या? इधर से मयंक को बंद करने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्यों ज़रूरत नहीं है? क्योंकि उसने ये अर्ध गोलाकार बर्तन लगा दिया है। अब पानी तो यहीं तक रुक जाएगा, यहाँ पर कुछ नहीं है ही नहीं, तो यहाँ पर ये कोई सरफेस नहीं है, याद रखिएगा। ऊपर की ओर भी वो कोई सरफेस नहीं होगी, कोई पृष्ठ नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? ऊपर की ओर पृष्ठ लगा देंगे तो ये तो बंद हो जाएगा। बंद स्नानागार का कोई मतलब नहीं है, पक्षियों के लिए खुला ही बनाया जाता है बच्चों, पक्षियों के लिए खुला ही बनाया जाता है। तो यहाँ पर कोई पृष्ठ नहीं है। पृष्ठ है इस बेलन के वक्र पृष्ठ पर और इस अर्ध गोले के वक्र पृष्ठ पर, केवल इन्हीं दो जगह पृष्ठ है, बाकी सब जगह बाकी सब जगह से खुला है। ये ऊपर से खुला है, ये नीचे से भी खुला है, ये नीचे से भी खुला है। और इन डंडों को आप कर दीजिए इग्नोर, इन डंडों को कर दीजिए आप इग्नोर। तो हमें वास्तव में क्या ज्ञात करना है, इस बेलनाकार भाग की वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल और इस अर्ध गोलाकार भाग की वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल आसानी से ज्ञात कर लेंगे बच्चों। देखिए हल में आप बना लीजिए आकृति, हल में आप बना लीजिए आकृति और फिर लिखिए, और फिर लिखिए पक्षी पक्षी स्नानागार, पक्षी स्नानागार का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, संपूर्ण पृष्ठीय, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल वो होगा बच्चों बेलन की वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, बेलन की वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल प्लस अर्ध गोले की वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, अर्ध गोले की वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल। अच्छा, बेलन की वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल होता है टू पाई आर एच, अर्धगोले की वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल होता है टू पाई आर स्क्वायर. यहाँ आर क्या है? आर है त्रिज्या, आर है बच्चों त्रिज्या, और एच क्या है? इस बेलन की ऊंचाई। तो यहाँ एच बराबर क्या है? बेलन की ऊंचाई है, जो कि हमें दी गई है एक पॉइंट चार पाँच मीटर। कितनी दी गई है? एक पॉइंट चार पाँच मीटर, यानी कि हम कह सकते हैं 145 सेंटीमीटर। अगर हम इसको सेंटीमीटर में बदलें तो मीटर को सेंटीमीटर में बदलने के लिए हम 100 से गुणा कर देते हैं। 1.45 को 100 से गुणा करोगे 145 सेंटीमीटर आ जाएगा। तथा आर क्या है? आर है त्रिज्या, आर है त्रिज्या और त्रिज्या हमें दी गई है 30 सेंटीमीटर। कितनी दी गई है? 30 सेंटीमीटर। अतः अतः पक्षी पक्षी स्नानागार स्नानागार की संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, पक्षी स्नानागार का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल कह दीजिए या कि संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल कह दीजिए। पक्षी स्नानागार की संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल यहाँ से हो जाएगा, ये संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल हो जाएगा। देखो टू पाई आर एच, दो गुणा पाई का मान बाईस बटे सात, आर, आर कितनी है? त्रिज्या है तीस सेंटीमीटर, एच कितना है? एक सौ पैंतालीस, plus two pi, two pi R square यानी कि तीस गुणा तीस, ठीक है, तीस गुणा तीस, दो गुणा बाईस बटे सात गुणा तीस को उभयनिष्ठ ले लीजिए, अंदर बच जाएगा एक सौ पैंतालीस प्लस तीस। अब देखिए ये हो जाएगा दो गुणा बाईस बटे सात गुणा तीस, एक सौ पैंतालीस और तीस को जोड़िए बच्चों कितना आ जाएगा? एक सौ पिचहत्तर आ जाएगा। ये आ जाएगा एक सौ पिचहत्तर। सात से एक सौ पिचहत्तर को काट दीजिए, सात दूनी चौदह और तीन बच जाएगा सात पंजे पैंतीस। ये आपके पास आ जाएगा। देखो बाईस को दो से, बाईस को दो से गुणा करोगे चौवालीस, चौवालीस गुणा तीस गुणा पच्चीस। अब आप गुणा कर लीजिए चौवालीस को पच्चीस से चार पच्चीस चौक सौ हासिल दस, पच्चीस चौक सौ और दस एक सौ दस। गुणा कीजिए से तीस से तो ये आ जाएगा, ये आ जाएगा बच्चों आपके पास तैंतीस हजार सेंटीमीटर स्क्वायर। कितना आ जाएगा? तैंतीस हजार सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा, जिसको आप मीटर स्क्वायर में बदलोगे तो दस हजार का भाग लगा दीजिए इसमें, तीन पॉइंट तीन मीटर स्क्वायर आपके पास क्या आ जाएगा, मयंक द्वारा बनाए गए पक्षी स्नानागार का क्षेत्रफल आ जाएगा। नोट कीजिए उदाहरण संख्या चार के हल को बच्चों। आज हमने हल किए हैं हमारी पाठ्य पुस्तक की उदाहरण संख्या एक से चार तक, जिनके माध्यम से बच्चों हमने सीखने का प्रयास किया कि जब हम विभिन्न ठोसों को संयोजित करके कोई नया ठोस बनाते हैं तो उसका क्षेत्रफल किस प्रकार से ज्ञात किया जाता है। हमें कुछ पृष्ठों के क्षेत्रफलों को घटाना पड़ता है और कुछ नई पृष्ठों के क्षेत्रफलों को जोड़ना पड़ता है। उम्मीद करता हूँ ठोसों के संयोजन का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना आपने सीख लिया है। आप चारों उदाहरणों को एक बार फिर से हल करेंगे बच्चों। मिलते हैं अगली कक्षा में, तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, खुश रहिए बच्चों। धन्यवाद।